नमस्कार भारत की अर्थ विवस्ता जो की आठ प्रतिशत से ज़्यादा ग्रोथ पे बढ़ रही थी वह आज नेगेटिव ग्रोथ पे क्यों आई सवाल ये उठता है कि ये नेगेटिव ग्रोथ क्या करोना के कारण है जी इसका उत्तर है बिलकुल नहीं मैं दो-तीन आकडों से शुरुवात करता हूँ अपनी बात की फाइनेशल येर वित्यवर्ष 2016-17 में देश में 8.3% की पॉजिटिव जी डीपी ग्रोथ थी जो करोना के पूर्व फाइनेशल येर 2019-20 क्योंकि करोना 2020 के बाद देश में एंटर हुआ 2019-20 में वो 4.2% हो जाता है अर्थात अर्थ विवस्ता जो FY 17 में 8.3% थी वो FY 20 में 4.2% हो जाती है मतलब आधे से भी जादा की उसमें नेगेटिव डाउन टर्न हो जाता है ऐसा क्यों हुआ इसका क्या कारण है एक मजबूत अर्थ विवस्ता जो आठ प्रतिशत की दर से लगातार ग्रो कर रही थी वो 4.2% करोना के पूर क्यों आई उसके दो कारण है जब आपने देश के पूरे असंगटित शेतर को एक ऐसा डेंट दिया नोटबंदी के द्वारा की वो आज तक अपना सिरूचा नहीं कर पाया जब आपने देश के संगटित शेत्र को बिना तैयारी के GST लागू करके ऐसा डेंट दिया कि आज तक वो उचा नहीं हो पा रहा है तो दो कारण है एक तो बिना सोचे समझे बिना तैयारी के एक अच्छे कंसेप्ट को बिल्कुल खराब करना जिसका उधारन है GST और एक है नोटबंदी जिससे की देश का अनार्गनाईज सेक्टर पूरी तरह से ध्वस्त हो जाता है अब उसके पश्चात देश में करोना एंटर हो जाता है करोना में क्या किया सरकार ने बिना सोचे समझे चार घंटे के नोटिस पे देश में लोगडाउन लगा दिया अपने अपने घरों की और गए क्योंकि सरकार ने तो सोचा नहीं सरकार तो रात को 8 बजे निर्ने करती है और 12 बजे लागू कर देती है नोटबंदी का जो निर्ने था जो 8 बजी जिसको जिसकी गोश्चना की गई 12 बजे लागू हो गया जीएस्टी रात के 12 बजे बिना तैयारी के संसत खुलवा के जीएस्टी लागू कर दी फिर 8 बजे तालाबंदी का निर्ने किया तालाबंदी के निर्ने से 4 गंटे के तालाबंदी के निर्ने से हज़ारों लोग भुक्मरी का शिकार हुए एक अनुमान के अनुसार 23 करोड लोग पौवर्टी लाइन के गरी भी रेखा के नीचे चले गिये एक अनुमान के अनुसार लगबग साड़े 4 करोड लोगों ने अपना रोजगार कोया क्योंकि अर्थ विवस्ता कोई बिजली का खटका नहीं है कि जब चाहे जब बंद कर दिया जब चाहे जब चला दिया जब आपने तालाबंदी का निर्णे लिया चार घंटे के नोटिस पे जब आपको सोचना चीए कि अर्थ विवस्ता के मॉमेंटम का क्या होगा तालाबंदी के कोई खिलाप नहीं था से तालाबंदी के सफर ने आज नेगेटिव पे लाके खड़ा कर दिया फिर उससे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि आप से जब सवाल पूछा जाता आर्थ विवस्ता की बेकारी के बारे में बेरोजगारी के बारे में जो हमारे करोना के पूर हम देश में 45 साल की सबसे बुरी बेरोजगारी पर थे जब उसके बारे में सवाल पूछा जाता है तो आप उस उस बीमारी को इमानने को तयार नहीं हो बीमारी का इलास तो जब संबव होगा जब आप उस बीमारी को एकसेप्ट करोगे कि अर्थ विवस्ता भायंकर मंदी में है अर्थ विवस्ता की मिस है handling हुई है एक emerging economy को आपने ध्वस्त किया अपने गलत निर्णियों के कारण एक ऐसी economy जिसके बारे में दुनिया दुहाई देती थी कि ये double digit growth की economy है उसको आपने negative contraction पे लाके खड़ा कर दिया और करोना के पीछे आप छुप नहीं सकते क्योंकि करोना के पूर्वी आपने अर् विवस्ता को गिरती वी अर्थ विवस्ता को revive कैसे किया जाए ये निरंतर बढ़ता हुआ जो बेरोजगारी है देश में उस समस्या का निदान कैसे किया जा सके तो मेरे पास 5 सुत्री 5 step का process है first step देश में सबसे पहले मांग मांग को पुनर जीवित करना पड़ेगा demand का revival क रिजर्बैंक ओफ इंडिया का यह आखड़ा आपके सामने रखना चाहता हूं कि रिजर्बैंक ओफ इंडिया का consumer confidence index कहता है कि consumers का मांग में कोई confidence नहीं है लोग पैसा भार खर्च करने को तयार नहीं है economy में मांग generate नहीं हो रही अब मांग को कैसे generate किया जाए मांग को generate कर करने के लिए आपको लोगों के हातों में पैसा transfer करना पड़ेगा हमने जब नियाई scheme की बात करी आपने बहुत उसका मजाक उड़ाई जब देश में मन्रेगा की बात आई परधान मंत्री जिने संसत में खड़े होके ताली वजा वजा के उसकी मजाक उड़ाई पर आज प आपने जिस scheme की ताली वजा के मजाक उड़ाई आज वही scheme आपके सहारे के लिए खड़ी है क्योंकि मन्रेगा आजाद हिंदुस्तान की एक मात्री scheme है जिसको UNDP ने माना है कि मन्रेगा के कारण बूतपुर प्रधान मंत्री डॉक्टर मनमोन सिंग जी के निरने के कारण 21 कर लोड से जादा लोग poverty line के बाहर आए ये मन्रेगा की कामियाबी की दास्तान है अब आप जब मांग पुनर जीवित करने के लिए लोगों को confidence देना पड़ेगा लोगों के हाथ में पैसा transfer करना पड़ेगा inflation बढ़ा के नहीं पैट्रोल डीजल की कीमते बढ़ा के नहीं उससे तो आप लोगों की जेब में जो पैसा है उसको भी बाहर खीच रहे हो गैस सिलेंडर के दाम बढ़ा के नहीं उससे तो जो ग्रहनी के हाथ में जो पैसा है उसको भी आप बाहर खीच रहे हो आपको demand side मा मैं उसके खिलाफ नहीं हूँ पर क्या ये रियायत परसनल इंकम टेक्स के आप जैसे मेरे जैसे मध्यमायवर्गे निमनायवर्गे लोगों को नहीं दी जा सकती। उसको आप किती भी रियायत दे दो, एकोनोमी रिवाइब नहीं होगी। तो सप्लाइ साइड इंटर्वेंशन इस नोट दा राइट मैजर। ये कोई राइट आर्थिक सुधार का ओजार नहीं है। मांग को आपको पुनरजीवित करना पड़ेगा। तीसरी बात MSP और यहा जाए। अगर सरकार यह विवस्ता करें कि सारी के सारय जो उपज है वो प्राइवेट हो या सरकारी खरीद हो, वो MSP पर ही खरीदा जाएगा और अगर MSP से कम कोई व्यक्ति खरीदता है तो यह दंडनी अपराद है। अगर यह विवस्ता कर दी जाती है, तो लोगों के हा आतों में पैसा पहुंचा तो मांग अपने आप पुनर जीवित हो जाएगी अपने आप मांग के साथ खपत बढ़ेगी खपत बढ़ने के साथ रोजगार के ने साधन उपलब धोंगे और जो 45 साल की सबसे बुरी बेरोजगारी में आपने धकेला उससे देश बहार निकल के आ सकता है जो आपने GDP को सवा आठ परतिशत से जादा बढ़ती भी GDP को आपने करोना के पूर्व चार परतिशत पर लाके खड़ा कर दिया मेरा सवाल यह है कि दुनिया में भी करोना सब देश में आया पर भारत की GDP क्यो माइनस 24 परतिशत से गिरी देश के दुनिया के दू लोगों के हातों में पैसा डालना दूसरा सप्लाइ साइड इंटरवेंशन से सिरफ काम नहीं चलेगा आप कॉर्परेट्स को टेक्स की रियायत दे रहे हो आप कॉर्परेट्स को कह रहे हो कि आप लोन ले लो आप कॉर्परेट्स के 10 लाग करोड रुपे के जो लोन है उस किसान के बारे में सोचा जो नौ महीने से दिल्ली के बॉर्डर पे आप से बात करने के लिए बैठा है छैसो से ज़्यादा किसानों ने अपनी जान गवा दी आपने उनको का निठला ठलुआ पाकिस्तानी एजेंट कालिस्तानी एजेंट कैनेडियन एजेंट आपके मंत्रिय ने आपके सांसदों ने उनके साथ क्या-क्या उनके लिए क्या-क्या शब्दों का प्रयोग किया किसी भी व्यक्ति ने प्रधान मंत्री जी हो या देश के क्रशी मंत्री जी हो इस बात का खंडन किया बिलकुल नहीं तो पहला मांग का पुनर जीवन दूसरा सप्लाई चौथा आपको GST को rate rationalization करना पड़ेगा मैं आपको उधारन देता हूं साथियो क्या हमारे देश में bike एक luxury goods है क्या bike वो चलाता है जो एक luxurious life जीता है पर हिंदुस्तान की text की जो structure है GST का जो structure है उसके अधीन 28% GST bike पे लगाई जाती है तो bike को luxurious goods माना जाता है क्या हमारे देश में जो दवाईया है करोना के दोरान हमने मांग की कि remedy सीवर हो या दूसरे अन्य लाइफ सेविंग ड्रक्स हो क्या वो GST के दाएरे में आने चाहिए क्या करोना की vaccine पर GST लगना चाहिए ये बड़े सवाल है GST की rate rationalization की सक्त जरूरत ह और अंत में ये कहना चाहूँगा पांच वाउपाए कि आपको petrol, diesel और gas इन तीनों में जो अप रत्याशित व्रद्दी हुई है उसका एक एक नमूना देता हूँ डीजल कौन उपयोग करता है हिंदुस्तान का किसान उपयोग करता है आपने डीजल की price पिछले 7 साल में डबल कर दी उसका खामियाजा क्या हुआ कि किसानी की लागत खेती की लागत प्रती हैक्टेर 25,000 रुपे से बढ़ गई ये मैं नहीं कह रहा है ये भारत सरकार के आ जा किसानों के साथ मजाक नहीं है तो क्या है पेटरोल कौन उपयोग करता है पेटरोल उपयोग करता है एक मध्यमाई वर्गी है व्यक्ति एक सेलेरीड क्लास व्यक्ति जो अपने office से घर गर से office अपने रोजमरा के कारियों के लिए गाड़ी मोटरसाइकल छोटा वान का करता है जब इस दोरान उसकी नौकरी जा रही है उसकी सेलरी छेचे महीनों में मिल नहीं रही है और अगर मिल रही है तो 25% सेलरी कट हो रहा है उस दोरान क्या पेट्रोल के दाम निरंतर बढ़ाना क्या अच्छी एकोनोमी है गैस का उपयोग कौन करता है हमारी ग्रहनिया कर क्योंकि आपने गैस सिलेंडर के दाम अप्रत्याशित रूप से इस साल में पिछले आठ महिने में लगबग 200 रुपिय प्रती सिलेंडर आपने गैस सिलेंडर के दाम बढ़ा दिये उस दोरान बढ़ा है जब economy contract कर रही थी इससे inflation बढ़ रहा है तो अभी हो क्या रहा है गिर प्रती मांग और बढ़ती भी कीमते यह economic model आपको long term में आपको देश को और देश के लोगों को ताकत नहीं देगा यह देश हम वापस से इस economic model से वापस से 10% ग्रोथ की जिसके लिए भारत की बात की जा सकती थी उस पे हमको वापस आना पड़ेगा 2009 में भी दुनिया की ब भले ही वो मनरेगा हो भले ही वो right to food हो भले ही वो right to education में बड़ा allocation करना हो और last but not least इस भैंकर मंदी में सरकार का काम यह था कि अपना capex बढ़ाए सरकार ने budget के दौरान बड़े जोरो शोरो से बोला कि 5.5 लाख करोड का capex होगा financial year 2022 में पर आप capex अपने first quarter में आपने थो अपने capex घटा दिया तो जब आप बड़ा विनिर्मान में खर्चा नहीं करोगे जब आप लोगों के हाथ में cash नहीं दोगे जब आप मध्यमाय वर्गिये लोगों के लिए pay check protection program लागू नहीं करोगे जब आप गैस डीजल और petrol के दाम निरंतर रूप से बढ़ाते उसका नमूना यह हुआ कि देश पर करज साथियों बहुत महतपून आकड़ा आप सब के सामने बता रहा हूँ क्योंकि सरकार इसको निरंतर चुपाती है देश पर जो करज था 2014 में 55 लाग करोड रूपे का था जो 2022 में expect हो रहा है 135 लाग करोड मींस हर हिंदुस्तानी पर 2014 2014 में 43,124 रूपे का कर्ज था जो पिछले 7 साल में बढ़कर 96,361 चिनवे 1361 रूपे हो गया क्यों हुआ क्योंकि सरकार के पास कोई आय का साधन नहीं है सरकार की कोई सोच नहीं है सरकार ने एक-एक सेक्टर को चुन-चुन के डेंट देके पूनता धुश्त कर दिया आप ने सरकारों ने वहाँ के लोगों की हैंड होल्डिंग करी हमारी सरकार ने उस समय वी एक प्रचार का माध्यम किया 20 लाग करोड के पैकेज की हाकिकत आये में बोलता है कि मात्र दो लाग करोड है फिसकल इंपेक्ट ऑफ 20 लाग करोड जो की माननी प्रधान मंत्री जी और वित्यमंत्री जी ने जोरो शोरो से एक पैकेज की गोशना करी उसमें फिसकल इंपेक्ट मात्र दो लाग करोड है बाकी लिक्विडिटी है बाकी लोन है क्या लोन को पैकेज कहा जा सकता है आप क कि वोकल फॉर लोकल हो जाईए आपकी आपकी नीतियों में कोई स्थाइत्व नहीं है आपकी सोच में कोई स्थाइत्व नहीं है आप गवर्नेंस को और विशेशकर एकनॉमिक गवर्नेंस को एक डिजास्टर मैनेजमेंट की तरह नहीं चला सकते कि अभी यहां की बात कर ले आज 16 परतिशत कॉंट्रिबूशन है मैनिफेक्टरिंग सेक्टर का जीडिपी में, नतीजा क्या हुआ, नतीजा ये हुआ कि मैनिफेक्टरिंग सेक्टर जो की एक employment generating सेक्टर था, वहां से employment टूट रहा है, employment छूट रहा है, हमने आशा की कि जब चाइना से manufacturing shift होगी, तो कुछ manufacturing इंडिया आएगी, पर उन manufacturing company ने इंडिया का रुख नहीं किया, उन्होंने दूसरे South Asian countries जैसे Bangladesh हो, Vietnam हो, Korea हो, वहां का रुख किया, इसके बारे में आपको सोचना पड़ेगा, केवल भाशनों से बात नहीं पड़ेगी, केवल debt ले लेके, आप उधार ले लेके सरकार के खर्चों को नहीं चला सकते, आप पुरानी सरकारों द्वारा बनाई हुई संपत्तियों को बेच बेच के, public sector units को बेच बेच के, अपने खर्चे पूरे कर रहे हो, financial year 2021-22 का अनुमान ये है, कि कर से केंद्र सरकार को साड़े पंद्रा लाग करोड की आए होगी, करो से, जिसमें GST, income tax और सारे कर है, और ब्याज का खर्चा है भारत सरकार का साड़े आठ लाग करोड, मतलब 55 प्रतिशत जो सरकार की आए है करो से, वो तो ब्याज में चली गई, अब सरकार क्या कर रही है, ब्याज देने के लिए नया कर्ज ले रही है, इसको अगर हम जो चिट फंड कंपनियां ऐसा जो करती है, उनको पॉंजी, उनको जाल साथ चिट फंड कंपनियां कहती है, कहा जाता है आपने सरकार की अर्थ विवस्ता को यहां लाके खड़ा कर दिया तीन आपने काम किये जिससे अर्थ विवस्ता में डेंट आया 2016 का नोट बंदी 2017 का बिना सोचे समझे GST लागू करना और 2020 का यह 4 घंटे का नोटिस पे आपने economy को बंद कर दिया मैं हमेशा कहता हूँ यह 8 से 12 वाला कारेकरम भारती अर्थ विवस्ता के लिए सुचारू नहीं है जो 8 बज़े आप थ्रिल के रूप में एक excitement के रूप में निरने लेते हो 12 बज़े देश पे थोप देते हो उसका नतीज़ा देश भुगत रहा है उसका नतीज़ा यह हुआ कि आज ब्याज़दरे जो 9 प्रतिशत हुआ करती थी एक साल की FD पे 2014 में आज वही FD पर एक साल के ब्याज़दर हो गई 5 प्रतिशत एक pensioner अगर अपने pensioner उसको जो retirement के समय जो पैसा मिलता है वो अगर बैंक में 2014 में लगाता था तो उसको positive inflation adjusted growth होती थी जो आज negative inflation adjusted growth है अर थात आज अगर कोई एक pensioner 10 लाग रुपी एक साल के लिए FD कराता है तो उसमें कोई return नहीं है negative return है जो 2014 में positive return था क्योंकि economy में inflation भी है economy में मुद्राइश स्विती भी हो रही है consumer price inflation भी चल रहा है अगर उन सब को adjust करके देखा जाए तो negative growth है तो क्या हिंदोस्तान के युवा रोजगार नहीं चाहते हैं बिल्कुल चाहते हैं क्यों ऐसा हुआ कि हम 45 साल की करोना के पूर्व कहा क्ला है मैं करोना को तो entry नहीं करा रहा हूँ करोना के पूर्व क्यों ऐसा हुआ कि 45 साल की सबसे बुरी बेरोजगारी पर देश आ गया करोना के दौरान ऐसा क्यों हुआ कि पिछले डेड़ साल में दुनिया के सारे देश आर्थिक रूप से करोना से बाहर आ चुके हैं पर हमारे देश की बेरोजगारी आज भी 8-9 परतिशत के बीच चल रही है जो 2011-12 में 2 परतिशत थी है इसके कारण क्या है इसके लिए कौन उत्तरदाई है इसके लिए मौझूदा केंदर सरकार उत्तरदाई है क्योंकि समस्या यह है कि केंदर सरकार आर्थिक वेवस्ता को बेरोजगारी को प्रॉबलम ही मानने को तयार नहीं है जब तक आप एक रोग को accept नहीं करोगे आप उस रोग का निदान नहीं कर सकते अर्थ विवस्ता कोई disaster management नहीं है अर्थ विवस्ता कोई bandaid नहीं है कि यहां लगी यहां लगा दिया अर्थ विवस्ता long term vision long term policies पर चलती है और long term policies पर चलके हमने दिखाया 2004 से 2014 के बीच में जब अर्थ विवस्ता ऐसी थी कि दुनिया की बड़ी-बड़ी magazine हिंदुस्तान की अर्थ विवस्ता का comparison चाइना की अर्थ विवस्ता से करते थे और 7 साल के आपके कूशाशन ने आज यहां लाके खड़ा कर दिया कि बांगलादेश की GDP भारत से बहतर कर रही है इन सवालों का जवाब देना पड़ेगा और इन सवालों को जवाब देने के लिए पहले आपको रोग को accept करना पड़ेगा मांग को पुनर जीवत करना पड़ेगा सप्लाई साइड इंटर्वेंशन से बहार निकलना पड़ेगा जी एस्टी की रेट रेट रेशनलाइजेशन करना पड़ेगा manufacturing sector को focus करने के लिए दिर कालीन योजनाएज लागू करनी पड़ेगी किसानों को MSP legal right के रूप में देना पड़ेगा और लोगों के हाथ में मध्यमाय वरगिये लोगों के हाथ में पड़ेगा ने वहाँ पे जिन लोगों की नौकरी छूटी उनके साथ paycheck protection program लाए हम जब बेरोजगारी की बात करते हर महीने एक आकड़ा अभी अगस्त का महीने का आकड़ा आया कि 15 लाख लोगों ने अगस्त महीने में अपनी नौकरी खो दी उससे पहले जुलाई महीने में 30 लाख 34 लाख लोगोंने अपनी नौकरी खो दी आपने तो बात 2 करोड रोजगार के स्रजन की की थी आज यहां पे रोजगार स्रजन तो भूल जाईए हर महीने लाखों नौकरियां जा रही है आप आकड़ों को छुपा के अपनी नाकामियों को नहीं छुपा सकते क्योंकि अर्थ विवस्ता जो है वो बार-बार आपको चेता रही है कि मैं रिसेशन में हूँ मेरे को सुधारो मेरे को युवा बार-बार चेता रहे हैं कि हमको रोजगार के अव परसेंट पॉजेटिव अर्थ वेवस्ता मिले नेगेटिव 8 परसेंट नेगेटिव 24 परसेंट नहीं हमारे युवाओं में डेमोग्राफिक डिविडेंट जो था आपने उसको डेमोग्राफिक डिविडेंट को डेमोग्राफिक डिजास्टर में तब दिल कर दिया प्रधा किया जाता है देश की सरकार देश के युवा देश के लोग ये सवाल बार-बार सरकार से पूछ रहे हैं अंत में यही कहूंगा capacity utilization बढ़ाईए capex बढ़ाईए क्योंकि जब तक capacity utilization नहीं बढ़ा private sector भी नया investment नहीं करेंगे आज देश में capacity utilization पिछले आठ quarters में 70% से कम है अर्थात अगर मैं 100 pen बना सकता हूँ तो मैं 70 से कम pen बना रहा हूँ जब मैं 70 से कम pen बना रहा हूँ तो मैं नया निवेश करूँगा नहीं economy में मैं नया निवेश नहीं करूँगा तो नए रोजगार के सादन उपलब नहीं होंगे नया निवेश में जब ही करूँगा जब नई मांग होगी बजार में ये इतनी सी कक्षा 11 की एकनॉमिक्स माने निये वित्त मंत्री जी क्यों नहीं समझ पाती है माने निये प्रधान मंत्री जी और उनके एडवाईजर सी इतनी सी बात क्यों नहीं समझ पाते है हिंदुस्तान के लोग आपकी 4%, 3%, negative 24% GDP के लिए नहीं है युवायों को रोजगार चाहिए आपके जुमले नहीं चाहिए मेरे बताये गए सुझाओं पर गौर कीजिए और देश की अर्थ विवस्ता को वापिस पट्री पर लाने का काम कीजिए बहुत बहुत धन्यवाद, जैहिंद, नमशकार झालाओ, जैहिंद, बहुत बहुत बहुता है कर दो